भाई साहब, इस देश के हर घर में एक बेटी बैठी है जिसका दहेज कम पड़ रहा है। बस इस उम्मीद में कि वो छाती ठोक कर उसे विदा कर सके।
तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Av box office में एक बार फिर से। आज के दिन हम बात करेंगे फिल्म Ek villain return के अभी तक के आठ दिनों के box office collection के बारे में, और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे फिल्म विक्रांत रोना के नौ दिनों के box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। और दोस्तों उसके पहले अगर आप जॉन अब्राहम और किच्चा सुदीप के काफ़ी बड़े फैन हैं तो आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगी अक्षय कुमार सर की फिल्म रक्षाबंधन, आमिर खान सर की फिल्म लाल सिंह चड्ढा के पब्लिक रिव्यू एवं box office collection की अपडेट शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। दोस्तों अगर हम बात करें हमारी पहली फिल्म विक्रांत रोना की, तो दोस्तों यह फिल्म एक मिस्टीरियस क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसके अंदर आपको किच्चा सुदीप का बेहतरीन एक्शन और दोस्तों डायलॉग डायरेक्टरी देखने के लिए मिलती है। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें कि फिल्म ने अपने पहले दिन कितने करोड़ रुपए कमाए थे, तो फिल्म का अपने पहले दिन की ताबड़तोड़ ओपनिंग रही थी उन्नीस करोड़ चालीस लाख रुपए की। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में कमाए छाछठ करोड़ इकहत्तर लाख रुपए। और दोस्तों फिल्म ने अपने नौवें दिन का जो बज़ और जो क्रेज बताया है वो लगभग है दो करोड़ रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का नौ दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन अड़सठ करोड़ इकहत्तर लाख रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म का बजट है नब्बे करोड़ रुपए। वहीं पर फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन एक सौ दस करोड़ रुपए हो चुका है। तो दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, अगर आपने फिल्म देख ली, अच्छी लगी या फिर बुरी, कमेंट जरूर करिएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म Ek villain return की, तो दोस्तों आप सभी को पता है कि लव सेक्स में धोखा डार्लिंग जैसी बेहतरीन मूवी Ek villain return, जिसके अंदर आपको जॉन अब्राहम, अर्जुन कपूर, तारा सुतेरिया और दिशा पटानी जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। फिल्म ने दोस्तों अपने पहले दिन की ताबड़तोड़ ओपनिंग ली सात करोड़ पाँच लाख रुपए की। वहीं पर फिल्म ने अभी तक हम सबके बीच में अपने आठ दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन कर लिया है पैंतीस करोड़ सत्यासी लाख रुपए। वहीं पर दोस्तों फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन इकतालीस करोड़ रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज से कमा लिए हैं लगभग दस करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है इक्यावन करोड़ रुपए। यानी कि दोस्तों यहाँ पर फिल्म Ek villain return super hit तो साबित हो चुकी है। अब हमको देखना यह है कि आगे चल के ये फिल्म और कितने करोड़ रुपए का कारोबार करती है। तो दोस्तों अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देख लिया तो आपको इन दोनों में से कौन सी फिल्म अच्छी लगी और कौन सी फिल्म बुरी, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आने वाली फिल्मों की अपडेट को जानने के लिए आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।